हेलो दोस्तों तो आज हम बनाएँगे नींबू का खट्टा और चटपटा अचार, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो आइए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। नींबू का अचार बनाने के लिए हम एक किलो नींबू लेंगे। नींबू को हमने अच्छे से वॉश कर लिया था और हमारी ये बड़े साइज़ की नींबू है। तो इस तरह से हम नींबू लेंगे और इन्हें कट कर लेंगे। सबसे पहले हम नींबू का जो ऊपर और नीचे का हिस्सा होता है, इसे कट कर लेंगे। इसे हम साइड में हटा देंगे। अब इसे इस तरह से एक नींबू के हम चार पीस करेंगे। इस तरह से जो हम नींबू के चार पीस करते हैं तो इसमें मसाला अच्छी तरह से भर जाता है और ये खाने में भी लाजवाब लगता है। तो इस तरह से हमने नींबू के चार पीस कर लिए तो इसी तरह से हम सारे नींबुओं को कट कर लेंगे। तो इस तरह से हमने सारे नींबू को कट कर लिया है। अब हम इसमें कुछ मसाले डाल लेंगे। हमें नींबू के अचार में ज़्यादा मसाले डालने की ज़रूरत नहीं होती है। इसमें हम एक बड़ा चम्मच सौंफ डालेंगे। सौंफ को थोड़ा हमने खलबट्टे में डाल के इसे थोड़ा दरदरा कर लिया है। सौंफ से इसमें अच्छा फ्लेवर आता है। साथ ही में डालेंगे एक चम्मच अजवाइन। अजवाइन हमारे डाइजेशन के लिए भी अच्छी होती है और ये नींबू के अचार में एक अच्छा फ्लेवर भी लेके आती है। अब इसमें एक चम्मच डालेंगे हम, आधा चम्मच डालेंगे हम लाल मिर्च पाउडर। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। आधा छोटा चम्मच डालेंगे हम इसमें हल्दी पाउडर और दो चम्मच हम डालेंगे इसमें नमक और आधा चम्मच डालेंगे हम इसमें काला नमक। अगर आप एक किलो नींबू ले रहे हो तो आप इसी तरह से जो मैंने जितनी चीज़ें मैंने डाली हैं उसी तरह से आप चीज़ें डालें तो एकदम ये परफेक्ट अचार बनेगा। अब इन सबको मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें हरी मिर्ची भी काट के डाल सकते हो अगर आपको हरी मिर्ची पसंद हो। मैं बिना मिर्ची डाले ही बना रही हूँ। इस तरह से हम बढ़िया तरह से सब पूरे नींबू के अचार को मिक्स कर लेंगे और इसे हम पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे जिससे इसमें मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएँ। तो पाँच मिनट बाद हम इसे चेक कर लेंगे तो हमारा अचार बढ़िया तरह से बन गया। अब हम एक डिब्बा लेंगे। आप चाहे तो इसे एक कांच के बर्तन में भी रख सकते हैं। हमारे पास एक प्लास्टिक का डिब्बा है तो हम इसमें सारा अचार डाल देंगे। मेरा पूरा डिब्बा भर गया, बचा हुआ अचार मैं एक छोटे डिब्बे में भर के रख दूँगी। तो इस तरह से नींबू का अचार बन के तैयार है। आप इसे तीन से चार दिन इसे बीच में थोड़ा थोड़ा चलाते रहें, जिससे ये ऊपर से नीचे तक अच्छी तरह से मिक्स हो जाए इसमें मसाले और हमारा अचार भी बढ़िया तरह से टेस्टी लगने लगे। तो आप भी एक बार इस तरह से बना के ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.